नमस्कार, आपका स्वागत है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि ऋतुओं में मैं वसंत हूँ, इसी कारण से वसंत ऋतु का हमारे धर्म में सबसे अधिक महत्व है। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार माघ महीने की शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को बसंत पंचमी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन विद्या और कला की देवी माँ सरस्वती की पूजा की जाती है। इस साल बसंत पंचमी का त्योहार 5 फरवरी 2022 शनिवार को मनाया जाएगा। शास्त्रों के अनुसार वसंत पंचमी के दिन विद्या की देवी माँ सरस्वती प्रकट हुई थी। बसंत पंचमी के दिन माँ आदिशक्ति के तेज से एक अत्यंत सुंदर तेजस्वी श्वेत वस्त्र धारण की हुई देवी प्रकट हो गई। उस देवी के चार हाथ थे, दो हाथों में वीणा और बाकी दो हाथों में विद्या का माध्यम पुस्तक एवं माला थी। इस तेजस्वी देवी ने प्रकट होते ही अपने वीणा से मधुर नाद किया। वीणा से उत्पन्न ध्वनि से संपूर्ण ब्रह्मांड ध्वनि की ऊर्जा से भर गया और तभी संपूर्ण देवी देवताओं ने एक सुर में देवी की आराधना शुरू की और सुरों को प्रकट करने वाली देवी को सरस्वती कहा गया। तभी से देवी माँ को सरस्वती कहा जाता है। सरस्वती के प्रकट होने से ही मनुष्य को ज्ञान मिला। माँ सरस्वती की कृपा प्राप्त कर ऋषि मुनियों ने वेदों और पुराणों की रचना की। माँ सरस्वती ही सुरों की जननी है। उन्हें वागीश्वरी, भगवती, शारदा, वीणावादिनी और वाग देवी सहित अनेक नामों से पूजा जाता है। इसी कारण से विद्या की देवी माँ सरस्वती का विद्यार्थियों के लिए सबसे अधिक महत्व है। इसलिए वसंत पंचमी के इस पवित्र अवसर पर विद्यार्थियों को माँ सरस्वती की पूजा अवश्य ही करनी चाहिए। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे कार्यों के बारे में बताने जा रहे हैं जो वसंत पंचमी के दिन किसी भी मनुष्य को भूल से भी नहीं करने चाहिए, नहीं तो वह माँ सरस्वती की कृपा से वंचित रह जाएगा और जीवन में अपयश और असफलता का शिकार बनेगा। तो चलिए जान लेते हैं वसंत पंचमी के दिन हमें कौन से काम नहीं करने चाहिए। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी आध्यात्मिक जानकारी मिल सके। पहली बात, देर तक सोना। वसंत पंचमी का पर्व बड़ा ही महत्वपूर्ण है। इस दिन किसी भी व्यक्ति को देर तक नहीं सोना चाहिए। जो व्यक्ति इस दिन देर तक सोता है उसका भाग्य भी सोता रह जाएगा। सूर्योदय से पहले जागकर स्नान आदि करके श्वेत वस्त्र धारण करके देवी सरस्वती की पूजा करने से मनुष्य को हर कार्य में सफलता प्राप्त होगी। इसी के साथ ही प्रातःकाल में स्फटिक की माला से ओम एम नमः, ओम एम नमः इस मंत्र का जाप अवश्य करें। इससे मन शांत रहेगा और जीवन की हर परीक्षा में आपको सफलता प्राप्त होगी। अगर आप रोज ऐसा करते हैं तो इससे आपको अधिक अच्छा फल मिलेगा। वसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती की पूजा का विशेष महत्व है। इस दिन भूल से भी काले रंग के वस्त्र धारण ना करें। दूसरी बात, वाणी पर संयम।
ऐसा माना जाता है कि वाणी पर माँ सरस्वती का वास होता है, अतः विद्यार्थियों को अपनी वाणी पर संयम रखना चाहिए। मुख से केवल मधुर भाषा ही निकालनी चाहिए। प्रत्येक शब्द को मुख से सोच समझकर निकालना चाहिए। किसी का अपमान करने से पहले एक बार अवश्य सोचे। वसंत पंचमी के दिन विद्यार्थियों के मुख से केवल सत्य वचन ही निकलने चाहिए। इस दिन भूल से भी झूठ ना बोले, नहीं तो माँ सरस्वती आपसे रूठ जाएंगी। तीसरी बात, व्यसन ना करे। मनुष्य को व्यसनों से मुक्त रहना चाहिए। व्यसन मनुष्य के मस्तिष्क के साथ साथ उसकी सेहत पर भी प्रभाव डालते हैं। अगर आप किसी व्यसन के शिकार हैं, जैसे कि तंबाकू, गुटखा, सिगरेट या फिर शराब, ऐसे व्यसनों को वसंत पंचमी के शुभ अवसर पर भूल से भी ना करें, नहीं तो आप माँ सरस्वती की कृपा से वंचित रह जाएंगे। व्यसनों के प्रभाव में रहने वाले व्यक्ति विद्या को खो देते हैं, साथ ही भविष्य में इसके भयंकर परिणाम भुगतने पड़ते हैं। चौथी बात, गुरु का अपमान। किसी भी मनुष्य को किसी भी परिस्थिति में अपने गुरु का कभी अपमान नहीं करना चाहिए। जो विद्यार्थी गुरु का अपमान करते हैं वे असफलता के ही शिकार बनते हैं। वसंत पंचमी के दिन अपने गुरु के चरण छूकर आशीर्वाद अवश्य लेना चाहिए, क्योंकि गुरु के द्वारा ही हमें माँ सरस्वती का आशीर्वाद प्राप्त होता है। पांचवी बात, क्रोध ना करे। क्रोध मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है। क्रोधी व्यक्ति के मुख में माँ सरस्वती वास नहीं करती। क्रोध व्यक्ति की स्मरण शक्ति पर प्रभाव डालता है। बसंत पंचमी के दिन विद्यार्थी को अपना मन शांत रखना चाहिए और देवी सरस्वती की आराधना करनी चाहिए। छठी बात, मांस का सेवन। वसंत पंचमी पवित्र त्योहार है। इस दिन केवल सात्विक भोजन करना चाहिए। अगर माँ को प्रसन्न करना है तो इस दिन श्वेत और पीले रंग का भोजन करे। लहसुन और प्याज का सेवन ना करे। ये मनुष्य के अंदर तामसिक गुणों का विकास करते हैं। वृक्ष को तोड़ना अशुभ। वसंत पंचमी के पर्व में प्रकृति में कई बदलाव होते हैं। इस दिन वृक्ष को तोड़ना अशुभ कारक माना गया है। इस दिन वृक्ष लगाने से माँ सरस्वती की कृपा मिलती है। अतः इस दिन विद्यार्थी एक वृक्ष अवश्य लगाए, जिससे उन्हें हर परीक्षा में अवश्य ही सफलता मिलेगी। शारीरिक संबंध ना बनाए। वसंत पंचमी के दिन पति पत्नी को या किसी भी मनुष्य को शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहिए। यह दिन अत्यंत पवित्र माना गया है। इस दिन ब्रह्मचर्य के पालन का विधान है। जो भी मनुष्य वसंत पंचमी के दिन ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हुए माँ सरस्वती की पूजा करेगा, उसे उसके जीवन में हर कार्य में अवश्य ही सफलता मिलेगी। देवी सरस्वती को पीले रंग के फूल अत्यंत प्रिय है। आप इन फूलों से देवी की पूजा अवश्य करें। देवी को प्रसन्न करने के लिए आप गेंदे और सरसों के पुष्प भी अर्पित कर सकते हैं। बसंत पंचमी के दिन माँ के सामने जो भी विषय समझने में आपको दिक्कत होती है, उस विषय से संबंधित किताबें आप माँ सरस्वती के सामने रखकर उनका पूजन अवश्य करें। आपको उस विषय में अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी। तो इस प्रकार से वसंत पंचमी के दिन आप माँ सरस्वती की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय माँ सरस्वती अवश्य लिखें। धन्यवाद।